नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 4 थ्रेड मशीन में और 5 थ्रेड मशीन में क्या अंतर होता है और आपको कौन सी लेना चाहिए, और साथ में ये भी बताऊंगा कि ये किन कामों में आती है। तो तीनों चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, जिससे जो है अगर आप एक वेस्ट overlock machine लेने जा रहे हैं तो फिर आप उसको ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने 5 थ्रेड की और उसके बाद बात करेंगे 4 थ्रेड की। देखिए, 5 थ्रेड से आप तीन काम कर सकते हैं। पहला जो होता है 5 थ्रेड से एक तो overlock कर सकते हैं आप तीन धागों की जो overlock होती है बहुत फर्स्ट क्लास होगी, overlock एकदम नंबर 1 क्वालिटी की, और कितना भी मोटा कपड़ा हो उस पर काट के एकदम साफ़ सुथरी overlock हो जाती है 5 थ्रेड से। अगर आप एक कारखाना खोल रहे हैं या फिर आप जो है एक अच्छी overlock चाहते हैं, मशीन से आपके एक अच्छी overlock निकले, तो जो है आपको एक 5 थ्रेड मशीन लेना चाहिए। तो ये 5 थ्रेड का काम है। दूसरी चीज़ क्या है, 5 थ्रेड में 5 धागे होते हैं। 3 धागे अगर सिर्फ overlock करना हो तो आपको 3 धागे चढ़ाना पड़ते हैं, 3 धागों की ज़रूरत होती है। लेकिन 5 थ्रेड का एक और काम होता है, साथ में सिलाई चेन वाली लगाना। चेन वाली जो सिलाई होती है वो साथ में उसके लगती रहती है। अगर आप चाहते हैं कि हमको सिलाई भी साथ में चाहिए, होता है ना कि पैर का मार्जिन गया है उसके साइड में overlock होती हुई एकदम सीधे मार्जिन के साथ जाए, तो वो अब उससे बेनिफिट क्या है वो भी मैं आपको बता दूं। जैसे कि जो बढ़ने वाला कपड़ा होता है, जैसे कि आप हौजरी का ले लो या फिर जो है या फिर जीन्स वगैरह का ले लो, बढ़ने वाला जो कपड़ा होता है, तो जो चेन वाली सिलाई होती है और जो overlock होती है वो टूटेगी नहीं, चटकेगी नहीं। नॉर्मल मशीन से हम सिलाई लगाएंगे और उसके बाद सिर्फ overlock करेंगे तो बढ़ने वाला कपड़ा है तो उसमें सिलाई तो आपकी बढ़ेगी नहीं, लेकिन कपड़ा बढ़ जाएगा, तो ऐसे में क्या है बैठने उठने में चटक जाएगी, टूट जाएगी। इसलिए जो है 5 थ्रेड की वहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। आप कह सकते हैं अगर कारखाना खोलना है तो इसके 5 थ्रेड के बिना आपका काम चलने वाला ही बिल्कुल भी नहीं है। तो इतना काम 5 थ्रेड का होता है। अब 5 थ्रेड की सिलाई एक मिनट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, जैसे कि ये जीन्स है, अब इसमें हम आपको दिखाते हैं 5 thread overlock. तो देखिए, इसमें आपको सिलाई दिख रही होगी और पास में overlock दिख रही होगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये सिलाई लगी हुई है और ये है चैन। उल्टी साइड में आपकी चैन चलेगी और उधर साइड में आपको ऐसा लगेगा सिलाई लगी है, इधर साइड में चैन वाली होगी। अब इसको अगर खींचेंगे तो ये जो है ये चटकेगी नहीं। तो ये काम करती है 5 थ्रेड, ओके। और सिर्फ इसकी overlock की बात करें तो देखिए किस तरीके की होती है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए 5 थ्रेड की overlock एकदम सीधी और साफ़ सुथरी है ना। और उल्टी तरफ देखिए, ऐसा टाँका आपको नॉर्मल मशीन में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। ये देखिए, ये है 5 थ्रेड की overlock. अब नॉर्मल जो काली वाली मशीन होती है मैं आपको दिखाता हूँ उसका टाँका है, तो इसमें देखिए और इसमें कितना ज़्यादा फ़र्क होता है।
है ना। तो आपको एक अच्छे काम, प्रोफेशनल काम की ज़रूरत है तो आप इसको यूज होती है, वहाँ पर यूज कर सकते हैं। फाइव थ्रेड समझ में आ गई होगी कि कौन सी होती है और कैसी होती है। अब बात कर लेते हैं फोर थ्रेड की। इसमें चार धागे ही चलते हैं, चार धागों से ज़्यादा नहीं चलते हैं। फाइव थ्रेड में पाँच चलते थे और इसमें चार चलते हैं। अब इसका क्या काम है वो मैं आपको बता दूं। तो पहली चीज़ तो ये है कि आप overlock इससे भी फर्स्ट क्लास आप कर सकते हैं। जैसे फाइव थ्रेड में होगी वैसे ही फोर थ्रेड में overlock आप कर सकते हैं, मतलब तीन धागे आप यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके डिफरेंस की। जैसे कि फाइव थ्रेड में आपने देखा होगा चेन वाली सिलाई जो है वो आप साइड में लगा सकते हैं, लेकिन फोर थ्रेड में आप चेन वाली सिलाई नहीं लगा सकते बिल्कुल भी, क्योंकि उसमें एक धागा भी बचा है, क्योंकि तीन धागे की overlock होती है। अब अगर अगर आप चारों धागे आप उसमें यूज करेंगे तो आपकी जो टी शर्ट की जो सिलाई साइडों में होती है, जो साइडें लगाई जाती हैं यहाँ पर, मतलब टी शर्ट में जो सिलाइयाँ लगती हैं जो चटकती नहीं हैं साइडों में, आपने देखा होगा कि overlock टाइप की होती है, उसमें उसमें सिलाई नहीं आप देखो देखने को मिलेगी। ओवर अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि उसमें overlock टाइप की होती है, चाहे वो होजरी का नेकर हो, चाहे होजरी की लेगी हो, मतलब चाहे वो बढ़ने वाला कोई भी कपड़ा हो, तो फिर उसके लिए आपको फोर थ्रेड मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। वो फोर थ्रेड ही काम करती है। उससे क्या होता है, वो जितना कपड़ा बढ़ेगा उसी हिसाब से आपकी overlock, वो जो फोर थ्रेड की सिलाई होती है वो बढ़ती हुई चली जाती है, चटकती नहीं है, कहने का मतलब। तो अगर आप मान लीजिए होजरी का काम करना चाहते हैं तो आपको जो है फोर थ्रेड की ज़रूरत पड़ेगी, और अगर आप नॉर्मल कपड़े की ज़रूरत काम करेंगे तो आपको फोर थ्रेड की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसलिए फाइव थ्रेड ज़्यादा यूज होती है, फाइव और फोर थ्रेड कम यूज होती है। अगर आप नॉर्मल कारखाना खोलने जा रहे हैं कपड़े का तो आपको फाइव थ्रेड की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन अगर आप होजरी का काम करने जा रहे हैं तो आपको फोर थ्रेड ज़रूर हंड्रेड परसेंट लेना ही पड़ेगा। अब देखिए होजरी का ये कपड़ा है, ये देखिए होजरी है। अब यहाँ पर हम दिखाएंगे फोर थ्रेड। फोर थ्रेड एक तो overlock तो कर ही लेती है, वो तो आपको हमने बताया ही है। जैसे कि देखिए इसकी साइडों में या फिर कहीं पर भी यूज हो रहा है तो क्या हो रहा है कि आपको फोर थ्रेड की सिलाई दिख रही होगी। ओके, तो उस क्योंकि नॉर्मल मशीन इस पर चलेगी नहीं। तो अब देखिए, तो ये जो है, ये देखिए ऐसा लगेगा आपको overlock है, लेकिन इसके बीच में देखिए एक सिलाई टाइप की गई हुई है। तो ये जो है ये फोर थ्रेड का काम है। तो ये जो है ये आपकी फोर फोर थ्रेड करेगी। अगर आपको एक धागा निकाल देंगे तो ये नॉर्मल overlock होने लगेगी। तो इस तरीके से जो है आप इसको यूज कर सकते हैं। अब देखिए दूसरे में मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये फोर थ्रेड है। सिटिंग थोड़ी बहुत आप वो तो इधर उधर करना पड़ती, कोई चौड़ी थोड़ी सी करता है, कोई पतली करता है, वो अलग चीज़ है, लेकिन इस तरीके से ये होती है। तो साइटों में हर जगह आप होजरी में आपने हमेशा देखा होगा यही मशीन चलती है और कोई मशीन आपकी नहीं चलेगी। तो अब आपको दोनों का डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि इनमें से क्या-क्या इसमें अलग-अलग होता है। तो अब सवाल यह है आपको लेना कौन सी है। तो, तो देखिए आपको जिस काम के लिए ज़रूरत हो आप वो काम के लिए आप मशीन वो लें। जैसे कि आपको होजरी का काम करना है तो आपको जाहिर सी बात है फोर थ्रेड ही मशीन लेना चाहिए, क्योंकि फोर थ्रेड ही उसमें काम में आएगी। फाइव थ्रेड आपके लिए बिल्कुल बेकार है, आपको कोई काम की नहीं है आपके लिए। लेकिन अगर आप नॉर्मल कारखाना खोलने जा रहे हैं या फिर जो है एक्सपोर्ट का काम करने जा रहे हैं या फिर जो है और कोई भी काम करने जा रहे हैं या सिर्फ overlock करने जा रहे हैं, सिर्फ आपको overlock के लिए चाहिए तो भी आपको फाइव थ्रेड ही लेना चाहिए। तो इस तरीके से आप इसको ले सकते हैं। प्राइस की बात करें तो फोर थ्रेड मशीन थोड़ी सी सस्ती आती है और फाइव थ्रेड की बात करें तो फाइव थ्रेड थोड़ी सी महंगी मशीन आती है। आप इनको पुरानी भी ले सकते हैं, ओल्ड मशीन भी ले सकते हैं, वो भी बेस्ट चलती हैं। इनके प्राइस की बात करें तो पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग है, आपको चालीस से पचास हज़ार तक मशीन मिल जाएगी फाइव थ्रेड। भाई आपकी फोर थ्रेड है, आपकी जो है पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग है, चालीस पैंतालीस तक मिल जाएगी। तो सबका तो दोनों का अपना अलग-अलग काम है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पे क्लिक कर लें। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।